आज है 25 नवंबर और हम शुरू करते हैं आज के Current Affairs. पहला है एक्सरसाइज समन्वय 2022, ये इंडियन एयरफोर्स द्वारा कंडक्ट किया जाता है। Annual joint humanitarian assistant and disaster relief exercise जो आगरा में हो रही है, ठीक है। उसके बाद एक्सरसाइज नसीम अल बहर, जिसका अल बहर, नसीम अल बहर का मतलब है सी ब्रिज, ये इंडिया और ओमान के बीच में हो रही है, ओमान में। ये उन्नीस सौ तिरानवे में शुरू की गई थी, ठीक है। उसके बाद यकूतिया और उरल, ये न्यूक्लियर पावर्ड आइस ब्रेकर्स हैं रशिया के द्वारा। इसके अलावा आर्कटिका और सिबिर पहले से लॉन्च की गई हैं, वो भी आइस ब्रेकर्स हैं। और चुकोताका ये ये आ, ये भी आइस ब्रेकर है जिसको वो बना रहा है, बाद में लॉन्च करेगा। उसके बाद कुकी चिन बांग्लादेशी रिफ्यूजी, ये बांग्लादेश से आए हैं, मिजोरम में अभी ये आ रहे हैं, ठीक है। फिर रेड क्राउन रूफ टर्टल, इनको बागातुर कछुआ कहा जाता है। इंडिया ने रिक्वेस्ट की थी अभी जो सीओपी हो रहा था साइट्स का, नाइनटीन सीओपी पनामा सिटी में, उसमें रिक्वेस्ट की थी कि इनकी जो प्रोटेक्शन कैटेगरी है उसको इम्प्रूव किया जाए। मतलब ये साइट्स के अपेंडिक्स टू में है, इनको अपेंडिक्स वन में डाला जाए क्योंकि ये काफ़ी इंडेंजर्ड स्पीसीज है, ठीक है। आईयूसीएन में इनको क्रिटिकली इंडेंजर्ड रखा गया, कैटेगरी में रखा गया है। आ, इंडिया का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें शेड्यूल वन में है ये, ठीक है। और ये फ्रेश वाटर टर्टल है, इंडिया बांग्लादेश नेपाल में पाए जाते हैं, गंगा रिवर गंगा रिवर में पाए जाते हैं, इसीलिए इंडिया और बांग्लादेश में पाए जाते हैं, ठीक है। ब्रह्मपुत्र बेसिन में भी मिलते हैं। चंबल रिवर जो घड़ियाल सेंचुरी है, नेशनल चंबल रिवर घड़ियाल सेंचुरी, वहाँ पे भी पाए जाते हैं, ठीक है। फिर हैं लीथ्स सॉफ्ट सेल टर्टल, इनके लिए भी इंडिया ने रिक्वेस्ट की थी कि इनको अपेंडिक्स टू से अपेंडिक्स वन में डाला जाए, जो अभी साइट्स की नाइनटीन सीओपी हो रही है पनामा में, ठीक है। ये फ्रेश वाटर टर्टल होते हैं, इनका इलीगल शिकार होता है इनके मीट के लिए, ठीक है, इसलिए इनकी पॉपुलेशन बहुत तेज़ गिरी है, तो इनको ज़्यादा प्रोटेक्शन की ज़रूरत है, इसलिए इनको अपेंडिक्स वन में डालने की रिक्वेस्ट की थी इंडिया ने, ठीक है। आईयूसीएन की जो रेड लिस्ट है उसमें क्रिटिकली इंडेंजर्ड कैटेगरी में है और इंडिया का जो वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट है उसमें शेड्यूल फोर्थ में है ये। उसके बाद periodic periodic labour force survey, इसको नेशनल स्टेटिस्टिकल ऑफिस रिलीज करती है, ठीक है। उनके हिसाब से अभी अनएम्प्लॉयमेंट रेट घटी है, घटकर सेवन पॉइंट टू परसेंट पर आई है, ये पहले ज़्यादा थी, ठीक है। जो ये पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे है ये अप्रैल 2017 से आनी शुरू हुई है, इसको नेशनल स्टेटिस्टिकल ऑफिस रिलीज करता है। फिर है India's involvement in Arctic. India का जो सबसे पहला इन्वॉल्वमेंट है यहाँ 1920 में जब स्वालबार्ड ट्रीटी साइन की गई थी पेरिस में, ठीक है, तब से है। और इंडिया ने मतलब कुछ उन जो उन कंट्रीज़ में से है जिसने परमानेंट स्टेशन खोला है आर्कटिक में, ठीक है। इंडिया का जो पहला साइंटिफिक एक्सपेडिशन गया था वो 2007 में गया था और उसके बाद से हर समर और विंटर में एक साइंटिफिक टीम जाती है वहाँ एक्सपेडिशन के लिए। पहला जो रिसर्च स्टेशन खोला गया था उसका नाम हिमाद्री था, 2008 में खोला गया था। 2014 में इंड आर्क रिसर्च स्टेशन खोला गया था, ठीक है। 2016 में एक एटमॉस्फेरिक लैब लेबोरेटरी खोली गई थी, ठीक है। और इंडिया जो है आर्कटिक काउंसिल का ऑब्जर्वर मेंबर भी है, ठीक है। ऑब्जर्वर 2013 में बना था और इसको बाद में रिन्यू किया गया था 2019 में पाँच साल के लिए, ठीक है। आर्कटिक काउंसिल की बात करें तो ये इंटर गवर्नमेंटल फोरम है जिसमें आठ आर्कटिक स्टेट्स हैं, जो हैं Canada, USA, UK, Finland, Iceland, Norway, Russia, Sweden, ठीक है। और इसको ओटावा डिक्लेरेशन के नाम से जानते हैं, ओटावा डिक्लेरेशन 1996। फिर मार्च 2022 में इंडिया ने अपना आर्कटिक पॉलिसी लॉन्च की, ठीक है। इसमें बताया कि आर्कटिक रीजन का इस्तेमाल क्लाइमेट रिसर्च के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, मतलब इंडिया जो है आर्कटिक रीजन को क्लाइमेट रिसर्च के लिए इस्तेमाल करेगी। और इसी के साथ ही national centre for polar and ocean research बनाया गया, जो मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंस के अंडर में आती है, जो इस आर्कटिक पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करेगी, ठीक है। उसके बाद नेशनल एंटी प्रॉफिटिंग अथॉरिटी, जिसको नाम नाम दिया गया है, ये 2017 में बनी थी, स्टैट्यूटरी बॉडी है, जीएसटी लॉ के अंडर बनी थी, जिसका उद्देश्य था कि जैसे जब टैक्स रेट कम किए जाते हैं उसका जो बेनिफिट है वो कंज्यूमर तक पहुंचे। कई बार क्या होता है, सप्लायर जो है वो जो जब टैक्स रेट कम होता है तो उसके बेनिफिट कंज्यूमर को नहीं देते हैं, ठीक है, वो अपना प्राइस उतने ही ज़्यादा रखते हैं। तो इसको मतलब इसको कम करने के लिए, इस चीज़ को घटा हटाने के लिए ही ये नेशनल एंटी प्रॉफिटिंग अथॉरिटी बनी है, ठीक है। और इसका काम था 2019 तक, पर इसको 2021 तक एक्सटेंड कर दिया गया था। फिर national centre for good governance, ये department of administrative reform and public grievances के अंडर में आती है, ठीक है। इसका उद्देश्य है कि जो गवर्नेंस है उसको कैसे रिफॉर्म किया जाए, training, knowledge sharing, promotion, ideas के साथ, ठीक है। इसका जो हेड ऑफिस है वो दिल्ली में है और इसकी ब्रांच ऑफिस मसूरी में है। ओरिजिनली ये बनी थी national institute of administrative research के तौर पर 1995 में, जिसको लवासना ने बनाया था, ठीक है। बाद में इसको और एडिशनल क्या कहते हैं मैंडेट दिए गए और इसको इसका नाम दिया गया national centre for good governance 2014 में। फिर है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, ये government sponsored crop insurance scheme है, ठीक है। इसमें आ, कोई ऐसी अपर लिमिट नहीं कि गवर्नमेंट कितनी सब्सिडी देगी। अगर आ, जो प्रीमियम बैलेंस है 90 परसेंट तो वो भी गवर्नमेंट दे सकती है, ठीक है। इसमें कई सारे रिस्क हैं जो कवर किए गए हैं, जैसे सोइंग के, प्लांटिंग के, जर्मिनेशन फेलियर के, ठीक है, स्टैंडिंग क्रॉप फेलियर के, या पोस्ट हार्वेस्ट लॉस के, ठीक है, या कोई कैलामिटी हो जाती है उसकी, ठीक है। और कुछ एक्सक्लूजन भी हैं, जैसे वॉर, न्यूक्लियर रिस्क, ये सब होता है तो उसमें नहीं दिया जाएगा। फिर है नेशनल वर्कशॉप ऑन क्रिप्टोलॉजी, इसको centre for development of telematics ने ऑर्गेनाइज कराया, ठीक है। क्रिप्टोग्राफी या क्रिप्टोलॉजी एक प्रैक्टिस है जिसमें मैसेज को सिक्योर किया जाता है, ठीक है। क्रिप्टोग्राफी की बात करें तो इसमें ये सेंडर के साइड से होता है, इंक्रिप्शन कहते हैं, ठीक है। किसी भी मैसेज को इंक्रिप्ट करके भेजा जाता है, जैसे कोई प्लेन टेक्स्ट है उसको साइफर साइफर टेक्स्ट में भेजते हैं, ठीक है, इंक्रिप्शन करके। तो ये सेंडर के साइड से होता है। और एक होती है क्रिप्टोलॉजी, क्रिप्टोलॉजी दोनों साइड से होता है, ठीक है। इसको इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन दोनों ही चीज़ का इस्तेमाल किया जाता है। सेंडर जो होता है वो इंक्रिप्ट करता है और रिसीवर डिक्रिप्ट करता है, ठीक है। फिर hyper spectral imaging satellite, Bengaluru की एक स्टार्टअप है जो एक hyper spectral imaging satellite launch करेगी इसरो के द्वारा। सैटेलाइट इमेजिंग का इस्तेमाल कई सारे काम के लिए किया जाता है, जैसे disaster relief, agriculture monitoring, energy monitoring, urban planning, ठीक है। और स्पेस से तीन तरह की इमेजिंग पॉसिबल है, red, green, blue imaging, multi spectral imaging और hyper spectral imaging. Hyper spectral imaging में क्या होता है कि जो लाइट होती है वो जो पिक्सल पर पड़ती है उसको एनालाइज किया जाता है, ठीक है। तो हर पिक्सल पर जो भी लाइट पड़ती है उसको एक बहुत डिटेल में एनालाइज किया जाता है ताकि जो उसके स्पेक्ट्रल बैंड्स हैं उसको नोट किया जा सके, मतलब बहुत माइन्यूट लेवल पर। इससे हमें और डिटेल्स पता चलती हैं उस जगह की, उस इमेज के बारे में। फिर इंडिया और गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल ने डिसाइड किया है कि वो फिर से फ्री ट्रेड एग्रीमेंट का नेगोशिएशन शुरू करेंगी, ठीक है। गल्फ कोऑपरेशन काउंसिल छः मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज़ का पॉलिटिकल और इकोनॉमिक अलायंस है, जिसमें Saudi Arabia, Kuwait, UAE, Qatar, Bahrain, Oman है, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर जो है रियाद में है और ये 1981 में बना था, ठीक है। इनका उद्देश्य है एक तरह की यूनिटी, जो अरबियन कंट्रीज़ हैं, ये छः अरबियन कंट्रीज़ हैं, इसमें एक तरह की यूनिटी हो, क्योंकि उनके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं वो कॉमन है और इनकी जो पॉलिटिकल और कल्चरल आइडेंटिटीज हैं लगभग सेम है, ठीक है। प्लस ये अरबिक कंट्रीज़ हैं और इस्लामिक कल्चर है इनका। जीसीसी इंडिया का सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर ब्लॉक है और 2021-22 में दोनों के बीच में एक सौ चौवन मिलियन डॉलर का ट्रेड हुआ है, ठीक है। इंडिया का 35% ऑयल जो है वो जीसीसी कंट्रीज से आता है और 74% गैस जीसीसी कंट्रीज से आती है, ठीक है। तो ये था आज के हमारे Current Affairs. सुनने के लिए धन्यवाद।